जब आँखों में अरमान लिया, मंजिल को अपना मान लिया, है मुश्किल क्या, आसान क्या, जब ठान लिया तो ठान लिया। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Study with Gyan Prakash में। आज 8 मार्च है तो सभी श्रोताओं को 8 मार्च यानी कि इंटरनेशनल वुमेन्स डे की ढेर सारी बधाई और शुभकामनाएँ। देखिए फ्रेंड्स, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग ने एक अहम फैसला दिया है। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि 2017 में शिक्षा मित्रों का लगभग एक लाख पैंतीस हज़ार के आसपास जो समायोजन किया गया था सपा सरकार के द्वारा, उसे सुप्रीम कोर्ट ने रद्द कर दिया था। उसके बाद जो पद रिक्त हुए उन पदों को भरने के लिए दो चरणों में दो शिक्षक भर्ती परीक्षाएँ करवाई गई थी। पहली जो भर्ती थी वो अड़सठ हज़ार पदों की थी, दूसरी भर्ती अड़सठ हज़ार पाँच सौ पदों की थी, मतलब बाद में उसे उनहत्तर हज़ार कर दिया गया था। तो अड़सठ हज़ार और उनहत्तर हज़ार ये दो भर्तियाँ आई, लेकिन दोनों में ही जो रिजर्वेशन वाला मुद्दा रहा उसको लेकर दोनों भर्तियाँ काफ़ी विवादित रहीं। फिलहाल अभी अड़सठ हज़ार पाँच सौ यानी कि पहली जो शिक्षक भर्ती आई थी वो भर्ती भी अभी ठीक ठाक सेटल नहीं हो पाई है। अभी ये भर्ती रह रह के चर्चा में आती है। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अंतर्गत भी रिजर्वेशन को लेकर ये भर्ती भी चर्चा में रही और इस बार भी ओबीसी कमीशन ने आदेश दिए थे कि जो भी पद मतलब इसमें ओबीसी के लिए और एससी एसटी के लिए थे, जो पद यहाँ पर नहीं मिले इन आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों को, वो पद उनको मिलने चाहिए। फिलहाल एक लेटेस्ट अपडेट निकल के आ रही है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि बेसिक शिक्षा परिषद के प्राथमिक स्कूलों में अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में ओबीसी वर्ग के अभ्यर्थियों को पाँच प्रतिशत छूट देने के आदेश हुए हैं। भर्ती के उत्तीर्णांक में पाँच प्रतिशत छूट व आरक्षण के संबंध में अनियमितताएँ साबित होने के बाद राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के उपाध्यक्ष डॉक्टर लोकेश कुमार प्रजापति ने बेसिक शिक्षा विभाग के अफसरों को भेजे तीन मार्च के अपने महत्वपूर्ण फैसले में भर्ती में अनियमितताएँ और विसंगतियाँ दूर करने के निर्देश दिए हैं। शिकायतकर्ताओं ने अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती 2018 में ओबीसी और दिव्यांग वर्ग के अभ्यर्थियों को उत्तीर्ण अंक में पाँच प्रतिशत छूट न देने के साक्ष्य प्रस्तुत किए। अभ्यर्थियों का कहना था कि ओबीसी और दिव्यांग अभ्यर्थियों को अनारक्षित वर्ग के समान रखा गया और उनके लिए भी अनारक्षित वर्ग की तरह ही 150 अंकों की परीक्षा में पास होने के लिए सड़सठ अंक यानी कि 45 प्रतिशत की शर्त रखी गई, जबकि एस सी एस टी को 60 अंक यानी कि 40 प्रतिशत अंक पर पास किया गया था। तो आयोग ने अपनी संस्तुति में लिखा है कि एनसीटी की पात्रता परीक्षा से जो संबंधित 29 जुलाई 2011 की अधिसूचना के प्रावधानों के अनुसार बेसिक शिक्षा विभाग की अन्य भर्तियाँ उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती दो हज़ार उन्नीस, एडेड जूनियर हाई स्कूलों में पंद्रह सौ चार सहायक अध्यापक भर्ती दो हज़ार इक्कीस और बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस प्रशिक्षु शिक्षक भर्ती दो हज़ार ग्यारह की तरह नियमों का अनुपालन करते हुए उत्तीर्णांक में ओबीसी वर्ग के अभ्यर्थियों को पाँच प्रतिशत की छूट अर्थात 150 में 60 अंक पर यानी कि 40 प्रतिशत पर उत्तीर्ण किया जाए। तो अगर ये जो नियम है यानी कि जो आदेश हुए हैं 40 प्रतिशत पर पास आउट करने के लिए यानी कि उत्तीर्णांक जो है, तो अगर ये लागू होता है तो बड़ी संख्या में ओबीसी अभ्यर्थी अभी जो है अड़सठ हज़ार वाली जो शिक्षक भर्ती थी अड़सठ हज़ार पाँच सौ वाली, उसमें सेलेक्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, अगर बात करें तो अड़सठ हज़ार पाँच सौ भर्ती में तकरीबन अभी बाईस हज़ार पद खाली हैं। सरकार ने इस भर्ती के लिए 9 जनवरी 2018 को मार्गदर्शी सिद्धांत जारी किए थे। तीन चरणों में छियालीस हज़ार से अधिक पद भरे जा चुके हैं। बाईस हज़ार रिक्त पदों को भरने की मांग अभ्यर्थी लंबे समय से कर रहे हैं और ये वही बाईस हज़ार पद हैं जिनको समायोजित करने की बात भी कई बार उठ चुकी है कि ये जो रिक्त पद हैं और उनहत्तर हज़ार में जो रिक्त पद हैं इनको जोड़कर जो परीक्षा हुई है उनहत्तर हज़ार की, उसी के आधार पर इन पदों को भी भर दिया जाए। लेकिन यहाँ पर एक नियम आड़े आता है कि विज्ञप्ति में उनहत्तर हज़ार पद ही हैं तो उससे अधिक पदों को समायोजित नहीं किया जा सकता। इसके बारे में अभी हाल ही में एक याचिका भी सुप्रीम कोर्ट में दाखिल हुई थी और ये याचिका तब दायर हुई थी जब आपको याद होगा कि कुल मिला के अड़सठ सौ छः हज़ार आठ सौ ओबीसी और एससी जो कैंडिडेट्स हैं उनकी सूची जारी की गई थी कि जो आरक्षण में विसंगति हुई थी उसको मानते हुए सरकार ने अड़सठ सौ लोगों की रिक्त सूची जारी की थी कि रिक्त सूची नहीं बल्कि इनको फिलअप किया जाना था कि अड़सठ सौ पदों पर हम यहाँ पर और नियुक्ति दे रहे हैं, जो त्रुटियाँ हुई हैं उन त्रुटियों को दूर कर दिया जाएगा। लेकिन फ़िलहाल अभी ये जो अड़सठ सौ की जो लिस्ट थी ये मामला भी खटाई में पड़ गया है क्योंकि इस पर एक याचिका दायर हुई थी कोर्ट में और कोर्ट ने ये कहा था इस पर कि क्योंकि ये जो वैकेंसी थी वो उनहत्तर हज़ार पदों पर ही थी, तो उनहत्तर हज़ार से एक भी अधिक पदों पर बिना जो है पूर्ण विज्ञप्ति जारी किए भर्ती नहीं हो सकती है। और ये जो स्थिति उत्पन्न हुई है ये सरकार की वजह से उत्पन्न हुई है, तो सरकार ही अब इस पर डिसीजन ले कि किस प्रकार से उसे आरक्षण का लाभ देते हुए इस पूरी भर्ती को कंप्लीट करना है। फिलहाल फ्रेंड्स, पाँच साल में दो शिक्षक भर्तियां हुई प्राइमरी में और दोनों में ही आरक्षण का पेंच फंसा। आपको याद होगा कि सुप्रीम कोर्ट ने जुलाई 2017 में कुल एक लाख सैंतीस हज़ार शिक्षा मित्रों के सहायक अध्यापक पद पर जो समायोजन था उसको निरस्त कर दिया था। इसके बाद दो शिक्षक भर्तियां हुई अड़सठ हज़ार पाँच सौ और उनहत्तर हज़ार, दोनों में ही कहीं न कहीं आरक्षण की अनदेखी हुई। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के उपाध्यक्ष डॉक्टर लोकेश कुमार प्रजापति ने पिछले साल अपनी अंतरिम रिपोर्ट में चयन प्रक्रिया में आरक्षण नीति के उल्लंघन की बात मानी थी और यह रिपोर्ट आने के बाद अपना दल एस की राष्ट्रीय अनुप्रिया पटेल ने भी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को पत्र लिखकर आरक्षण नियमों के अनुपालन का अनुरोध किया था।
इसके बाद सैकड़ों अभ्यर्थियों ने लंबे समय तक लखनऊ में प्रदर्शन भी किया था। छात्रों के दबाव पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के हस्तक्षेप पर बेसिक शिक्षा मंत्री सतीश द्विवेदी ने 24 दिसंबर को घोषणा की थी कि 6 जनवरी तक आरक्षित वर्ग के 6000 अभ्यर्थियों की सहायक अध्यापक पद पर भर्ती की जाएगी। हालाँकि यह वादा पूरा नहीं हो सका और तमाम कोशिशों के बाद बेसिक शिक्षा परिषद के सचिव प्रताप सिंह बघेल ने 5 जनवरी को आरक्षित वर्ग के अड़सठ सौ अभ्यर्थियों की सूची जो थी वो उसे प्रकाशित की थी। लेकिन इससे पहले कि इन अभ्यर्थियों का जनपद आवंटन होता या काउंसलिंग की तारीख तय होती, 8 जनवरी को विधानसभा चुनाव की अधिसूचना लग गई और सारी की सारी प्रक्रिया जो थी वो ठप हो गई थी। और इसके बाद भी तमाम चीज़ें आई सामने जिसके बारे में आप सभी लोग जानते ही हैं। फिलहाल फ्रेंड्स, यहाँ पर राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के उपाध्यक्ष ने अड़सठ हज़ार पाँच सौ भर्ती में ओबीसी वर्ग के अभ्यर्थियों को पाँच प्रतिशत अंक की छूट देने संबंधी संस्तुति का अनुपालन करने का पत्र बेसिक शिक्षा विभाग के अफसरों को भेजा है। तो देखते हैं कि आगे इस पर क्या कार्रवाई सरकार के द्वारा की जाती है। और इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं तो प्रदेश के सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में प्रशिक्षित स्नातक टीजीटी और प्रवक्ता की नई भर्ती शुरू करने और पूर्व में चयनित लेकिन कार्यभार ग्रहण न कर सकने वाले शिक्षकों के समायोजन की मांग को लेकर प्रतियोगी छात्रों ने सोमवार को माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड पर प्रदर्शन किया है। और इन्होंने मांग की है कि जो लोग चयनित हो चुके हैं, जिनकी नियुक्ति नहीं हो पाई है, उनको नियुक्ति देते हुए नई शिक्षक भर्ती का विज्ञापन शीघ्र ही जारी किया जाए। डिप्टी सचिव ने यह बताया है कि 2022 का जो विज्ञापन होगा टीजीटी पीजीटी के लिए, उसके लिए अभी तक 5000 अध्याचन लिए हैं, तो इसमें से 4000 जो हैं ये मतलब भर्ती के लिए हैं। अभी इस पर जो है नोटिफिकेशन में जाएंगे, ये नोटिफिकेशन अभी लगभग आठ से दस हज़ार पदों पर आएगा, तो मतलब अभी कुछ अध्याचन और प्राप्त हो जाए उसके बाद ही नोटिफिकेशन आएगा। लेकिन इन पाँच हज़ार में एक हज़ार पदों को समायोजित किया जाएगा। मतलब कुल मिला के देखा जाए तो अभी चार हज़ार पद ही हैं जिस पर एक कहते हैं ना स्वतंत्र प्रतियोगिता आयोजित हो पाएगी। और अगर फ्रेंड्स बात करें REET Exam के बारे में, तो जो लोग या जो भी एस्पिरेंट हैं यहाँ पर रीट परीक्षा से संबंधित, तो वो लोग ये जान लें कि फिलहाल राज्य सरकार ने एक ही परीक्षा एजेंसी के जरिए रीट लेवल वन और रीट लेवल टू की रीट लेवल टू की परीक्षा आयोजित कराई थी, जिसमें लाखों अभ्यर्थी शामिल हुए थे। लेवल टू के बारे में अभी फिलहाल अपडेट ये है कि हाई कोर्ट ने सरकार से ये कहा है कि आप थोड़ा सा स्पष्टीकरण दें कि एक ही परीक्षा मतलब हुई थी, लेवल वन और लेवल टू की एक ही संस्था ने करवाई थी और एक ही दिन परीक्षा हुई थी, तो लेवल टू की परीक्षा निरस्त क्यों की गई, लेवल वन की परीक्षा पर भर्ती क्यों की जा रही है, इसके बारे में भी कोर्ट ने राजस्थान सरकार से जवाब मांगा है। और वहीं पर रीट पेपर लीक धांधली मामले में बच रहे बवाल के बाद सीएम अशोक गहलोत ने रीट लेवल टू की परीक्षा को रद्द कर दिया था। सीएम ने कहा था कि रीट लेवल टू की परीक्षा नए सिरे से आयोजित होगी। और इसी बीच खबर है कि रीट 2022 मुख्य परीक्षा का जो सिलेबस है, थर्ड ग्रेड एग्जाम, इसका जो सिलेबस है ये अप्रैल 2022 तक जारी हो सकता है।
तो फ्रेंड्स, ये थी आज की पूरी अपडेट, और अगर आप चाहते हैं कि ऐसी अपडेट्स आपको लगातार मिलती रहे तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।